हेलो दोस्तों, welcome to our channel happy learning tech. Hope you are doing well. आजकल ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में सभी लोग कंप्यूटर या लैपटॉप यूज़ करते हैं, मगर लैपटॉप या कंप्यूटर के साथ एक प्रॉब्लम है, वो कभी-कभी स्लो चलते हैं या हैंग हो जाते हैं। ये ऑलमोस्ट सबकी प्रॉब्लम है। अगर हमें कोई इंपॉर्टेंट काम होता है, अगर टाइप करना है, वर्ड फाइल बनानी है, अगर टाइप करते हैं तो बहुत स्लो चलने लगता है या टाइप ही नहीं होता, तो इससे, इससे हमें बहुत इरिटेशन होता है। तो मेरे पास कुछ रेमेडीज़ है जिससे आप सिस्टम की स्लोनेस को थोड़ा सा फास्ट बना सकते हैं या सिस्टम आपका फास्ट चलेगा। आपने देखा होगा सिस्टम स्टार्टिंग में हमेशा बहुत स्लो चलता है। तो मैं आपको कुछ तरीके हैं, कुछ स्टेप्स है जिसको बताऊंगा और आपका आई होप कि सिस्टम थोड़ा सा फास्ट हो जाए। So number one steps, temporary file. ये तो ऑलमोस्ट सबको पता हो सकता है। सो टेम्पररी फाइल डिलीट करना है तो विंडोज आर दबाइए, देखिए फिर टी ई एम पी ये कमांड दबाइए, एंटर, कंट्रोल ए। हाँ, मेरी स्क्रीन खुल गई। ओके, सो इसको सिलेक्ट कर दीजिए, पूरा सिलेक्ट कर दीजिए। मेरा कंट्रोल ए दबा नहीं सकता। डिलीट, सबको करके डिलीट कर दीजिए, सिलेक्ट करके डिलीट कर दीजिए, कंटिन्यू। और जो फाइल नहीं हो सकती डिलीट, जो इंपॉर्टेंट है वो जिसको आपका विंडोज सिक्योरिटी डिलीट करनी नहीं देता उसको स्किप कर दीजिए, सिंपल बात है। ये देखिए, do not do this for all, okay skip, okay. So ये हो गया हमारी पहली कमांड। हाँ तो जी, हमारी सेकंड कमांड है कंट्रोल आर दबाने के बाद percent T M P percent, enter दबा दीजिए, कंट्रोल ए डिलीट, खत्म। ये होने के बाद फिर से Windows R P R E F E T C H is called prefetch, enter. But इसके अंदर जाने के लिए आपको परमिशन चाहिए, सो कंटिन्यू, फिर से कंट्रोल ए डिलीट। जी क्या ही बात है, अगर आप ये करेंगे तो आपका जो सिस्टम है थोड़ा सा फास्ट हो जाएगा, इसकी मैं थोड़ी सी गारंटी दे सकता हूँ। ये हो गई हमारी फर्स्ट एड जिससे हमने टेम्पररी फाइल डिलीट कर दी है, but that is not enough. So second step is open the task manager.
टास्क मैनेजर खोल दिया आपने। अगर आपको एक और बात बताता हूँ, अगर आपकी रैम कम है तो प्लीज़ रैम बढ़ाइए, थोड़ी सी बढ़ाइए। दो जी बी में आपका सिस्टम बहुत हैंग होता है, दो जी बी मत लगाइए, मेरी बारह जी बी रैम है, समझे? तो थोड़ी सी रैम बढ़ाइए अगर। और यहाँ पे आइए स्टार्टअप में और देखिए कि आपके स्टार्टअप में क्या-क्या चालू होता है। देखिए यहाँ पे तीन चीज़ें होती है, एक नेम होता है, पब्लिशर होता है और स्टार्टअप इम्पैक्ट होता है। लो है हमें कोई मतलब नहीं, अगर हाई है हमें मतलब है। देखिए एडोब एक्रोबैट स्पीड लॉन्चर ये इनेबल्ड है बट इसका इम्पैक्ट बहुत कम है। एवीजी ड्राइवर अपडेटेड यूआई इनेबल्ड है, इसका इम्पैक्ट बहुत हाई है। अगर आपके इसमें बहुत सारे दूसरे हो सकते हैं एप्लीकेशन, मेरे इसमें बहुत कम है। देखिए जैसे स्काइप फॉर बिजनेस है, ये डिसेबल्ड है। मैं अगर इसको ऑन करता हूँ तो मेरा जो लैपटॉप है बहुत हैंग होगा जब सिस्टम स्टार्ट होगा। तो ऐसे एप्लीकेशन के देखिए आप पे क्लिक करना है, नहीं होता बोलते, ठीक है, तो राइट क्लिक कर लीजिए। सो देखिए आप पे ऑप्शन है इनेबल, इनेबल करते इनेबल हो गया, फिर से राइट क्लिक करो, डिसेबल हो गया, सिंपल। सो ऐसे आपको जो काम के नहीं है, जो आपको स्टार्टअप में नहीं चाहिए, सबको डिसेबल कर दीजिए। मार्क माय वर्ड, बहुत सिस्टम आपका फ्लो में स्मूथली चलेगा। समझ रहे हो आप? सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी तो जो लो है, और <laughs> मेरी बात सुनिएगा, ये आप जो आपके विंडोज़ के जब एप्लीकेशन है, जैसे कि विंडोज़ सिक्योरिटी नोटिफिकेशन, इसको ना करिए, जैसे प्रोग्राम्स है उसको ना करिए, विंडोज़ वाले छोड़ दीजिए, माइक्रोसॉफ्ट वाले छोड़ दीजिए। जो एक्स्ट्रा के है जैसे कि व्हाट्सएप हो गया, स्काइप हो गया, वीएमवेयर का जो मेरा वीएमवेयर है उसका पकड़ लीजिए, या अगर आपका कोई दूसरा सॉफ्टवेयर है जैसे यूज़ करते हैं, जैसे कि अडोबी हो गया, कोई भी सॉफ्टवेयर एक्सटर्नल सॉफ्टवेयर है उसको करिए, विंडोज़ वाले या माइक्रोसॉफ्ट वाले इसको ना करिएगा, ठीक है, वरना आपका लैपटॉप स्टार्ट ही नहीं होगा, होगा पर कुछ प्रॉब्लम करेगा, ठीक है। ठीक है, तो ये दूसरा तरीका हो गया। अभी तीसरी स्टेप क्या है? तीसरी स्टेप है ऑप्टिमाइज करना। देखिए ऑप्ट ओ ये पीट लगा दिया, आप एक ऑप्शन आ गया डीफ्रैगमेंट एंड ऑप्टिमाइज ड्राइव्स, चले गए, इसके अंदर भी चले गए। सिंपल तरीका है, अगर आपका कोई डिस्क है तो इसको सिंपली ऑप्टिमाइज क्लिक कर लीजिए, ऑप्टिमाइज हो जाएगा वो।
मैं भी नहीं कर सकता क्योंकि मैं अभी अभी किया हूँ। ठीक है, ये सिंपल तरीका है। वो अगर मैं और गारंटी देता हूँ कि आपका जो सिस्टम है थोड़ा सा फास्ट तो हो ही जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। ठीक है, और अगर रैम आपकी दो जी बी है और आपने इतना सारा भर के रखा है तो फिर भगवान ही मालिक है आपका। ठीक है, तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिए, और कुछ टिप्पणी देने हो आपको विशेष तो आप कमेंट भी कर सकते हैं, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, तभी तो हम अच्छे अच्छे वीडियो बनाएंगे और आपको बताएंगे। तो धन्यवाद, बाय, हैव ग्रेट लाइफ।